नमस्ते बच्चों, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम पहली कक्षा की कहानी पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है बिल्ली और चूहा। तो बच्चों, चलिए हम लोग देखते हैं इस कहानी में क्या है और आप इस कहानी का पहले मज़ा लीजिए। बच्चों, देखिए यहाँ चित्र में क्या है। बच्चों, एक बिल्ली है जो चूहे के पीछे है। तो बच्चों, यहाँ लिखा हुआ है, एक बिल्ली चूहे के पीछे भागी। ओ बच्चों, जब ऐसा होता है ना तो चूहे की तो जैसे जान ही निकल जाती है। उसे लगता है कि अब तो मैं पकड़ा जाऊँगा, अब तो मैं बच ही नहीं पाऊँगा, है ना? तब वो बेचारा जहाँ मन करता है वहाँ छिप जाता है है ना? जो उसको सामने दिखता है वहीं पे वो छिपने की कोशिश करता है। और बच्चों, यहाँ फोटो में आप देखिए, चित्र में देखिए, सामने क्या है? सामने है एक बोतल। और देखिए होने क्या जा रहा है बच्चों। बच्चों, होने ये जा रहा है कि चूहा भागकर बोतल में घुस गया। ओ, चूहा अपनी जान बचाने के लिए कहाँ घुस गया? बोतल में। बच्चों देखिए, इन चित्रों से भी आप कुछ समझ सकते हैं। बिल्ली हमेशा चूहे को पकड़ती है और पकड़ के उसको चट कर जाती है। तो पता है आपको, आप देखा भी होगा। और कई बार तो उससे बहुत देर तक खेलती भी रहती है और तब उसको चट करती है। करती है ना बच्चों? तो चलिए, चूहा तो घुस गया, लेकिन क्या उसका जीवन बचा या कुछ और होने वाला है? बच्चों, क्या आप लोग जानना चाहते हैं? कहानी को हम आगे बढ़ाएं ना? तो हाँ चलिए, आप लोग जब सुनना चाहते हैं तो हम कहानी को आगे बढ़ा ही देते हैं। बच्चों, बिल्ली ने खूब कोशिश की पर चूहा पकड़ में नहीं आया। कहाँ से आएगा पकड़ में? जो बोतल है उसका मुंह तो है छोटा और चूहा अंदर में है छुपा हुआ, है ना? कैसे पकड़ेंगे? देख सकते हैं चूहे को, लेकिन पकड़ नहीं सकते हैं। चूहे ने भी खूब बुद्धि लगाई है बच्चों। देखिए, जब जीवन संकट में आता है ना तो ऐसे ही अपने आप को बचाना पड़ता है। आगे क्या हुआ बच्चों? बिल्ली ने सोचा कुछ उपाय करके आती हूँ और वह चली गई। अच्छा, उसके दिमाग में भी कुछ होगा, है ना? बिल्ली के दिमाग में कुछ होगा कि कुछ उपाय करके आती हूँ और देखती हूँ कि चूहे को कैसे पकड़ना है, और वहाँ से वह चली गई।
इतने में चूहे की, बच्चों यहाँ तीन तीन देखिए और चूहे नजर आ रहे हैं, है ना? एक चूहा तो था ही पहले से, ऊपर से तीन तीन चूहे और। तो यहाँ लिखा हुआ है इतने में चूहे के तीन दोस्त आ गए। वाह, दोस्त तो अच्छे वाले ही होने चाहिए, ऐसे दोस्त जो समय पर काम आए। क्या हुआ क्या फिर भाई, जब दोस्त आए तो क्या हुआ? ओ, कुछ ऐसा हुआ। अच्छा, क्या हुआ? एक चूहे के ऊपर दूसरा चूहा चढ़ा। अच्छा, एक चूहे के ऊपर दूसरा चूहा चढ़ा, तीसरा उन दोनों के ऊपर चढ़ गया। अच्छा, तीसरा जो है एक के ऊपर दूसरा, दूसरे के ऊपर तीसरा। आप देखिए, समझिए बच्चों, उस चूहे ने बोतल में अपनी पूंछ लटका दी। वाह, ये तो मजेदार बात हो गई। फिर बोतल का चूहा पूंछ पकड़कर बोतल से बाहर निकल आया। हाँ, ये तो ठीक हुआ, ये तो उपाय बढ़िया है। बच्चों, यहाँ कुछ और हो सकता था क्या? यहाँ कोई और तरीका हो सकता था क्या? यदि है आपके दिमाग में तो आप सोचिए, मैं भी लास्ट में आप लोगों को बताऊंगा कि और क्या हो सकता था, निकालने का उपाय और क्या हो सकता था, है ना। खैर, चूहों ने जो भी उपाय लगाया बढ़िया लगाया। मज़ा आया ना बच्चों? जब किसी की भी जान बच जाती है तो मज़ा तो ज़रूर आता है। तो देखिए, तीनों दोस्त इधर हैं, चौथा दोस्त उछल करके बाहर निकल गया, है ना, और इस तरह से उसकी जान बच गई। तो बच तो गई, लेकिन बिल्ली फिर आई या नहीं आई, चलो देखते हैं। तो बिल्ली कुछ देर में बंसी लेकर आई, पर उसे बोतल खाली मिली। तो खाली नहीं तो क्या भरती मिलेगी? इतने में बिल में से निकलकर चूहा बोला, किसे ढूंढ रही हो मौसी? वाओ, देखिए बच्चों, अब ये बंसी लेकर आई है। बंसी समझते हैं ना, जिससे मछली को पकड़ा जाता है। इसमें एक कांटा लगा होता है बच्चों, ये बहुत नुकीला होता है। बंसी से थोड़ा सावधान रहिएगा बच्चों आप लोग, बंसी बहुत खतरनाक होता है। इसमें यदि उंगली फंस जाए ना तो फिर बहुत मुश्किल है। इसी से मछली को पकड़ा जाता है बंसी से, है ना। तो बंसी लेकर आती है, लेकिन तब तक चूहा वहाँ से निकल गया होता है। और चूहा भी खूब मज़े से कहता क्या है, किसे ढूंढ रही हो मौसी? और वह बिल के अंदर घुस गया। असल में हम लोग बिल्ली को मौसी बोलते भी हैं, बिल्ली मौसी, है ना, तो इसीलिए मौसी कह रहा है वो।
अब बच्चों, कहानी तो हो गई ख़त्म, लेकिन मैंने आपसे पूछा था कि क्या और कोई दूसरा उपाय हो सकता है? क्या कोई दूसरा उपाय हो सकता था इस बोतल से निकालने के लिए? तो बच्चों, पहले आपको ये सोचना है कि बोतल में ये जिस समय घुसा था उस समय बोतल कैसे था? उस समय बोतल ज़मीन पे पड़ा हुआ था और वो घुस गया था, है ना? तो ये जो तीन चूहे हैं ना बच्चों, देखिए दिमाग लगाइए थोड़ा सा, ये जो तीन चूहे हैं ना, बोतल को गिरा देते धक्का लगा कर, है ना? तो जैसे चूहा अंदर घुसा था वैसे चूहा बाहर निकल जाता है ना। तो चलिए ये दूसरा उपाय है, कुछ और उपाय होगा तो वो भी आप लोग बताइएगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों, इसमें कुछ कुछ हम लोगों को बातचीत करना है। क्या बातचीत करना है? यदि बोतल में फंसे चूहे की मदद के लिए उसके साथी चूहे नहीं आते तो क्या होता? बच्चों, ये बोतल खड़ा कैसे हुआ, पहले तो ये सोचिए। जिस समय चूहा घुसा था उसमें, उस समय तो बोतल जो है वो लेटी हुई अवस्था में था, तो बोतल खड़ा कैसे हुआ? बोतल खड़ा हुआ बिल्ली के द्वारा, बिल्ली ने खड़ा कर दिया होगा, है ना? तो तब तो फिर मुश्किल होता, बहुत देर तक उसको इंतज़ार करना पड़ता, है ना? और अपने से निकलना तो मुश्किल था, कोई ना कोई आता तभी बचता, है ना? तो कुछ आप लोग भी सोचिएगा, आपस में बात कीजिएगा मित्रों के बीच। आगे है बच्चों, बातचीत कीजिए। जिस तरह बिल्ली चूहे को पकड़ने के लिए भागती है, उसी तरह और कौन-कौन किसके पीछे पीछे भागते हैं? अच्छा, जिस तरह से बिल्ली चूहे को पकड़ने के लिए भागती है, उसी तरह और कौन-कौन किसके पीछे पीछे भागते हैं? चलिए बच्चों, आप लोग एक बताइए और एक मैं बताऊंगा। अच्छा, क्या कहा आपने? बिल्ली के पीछे कुत्ता। हाँ, ठीक कहा आपने, बिल्ली के पीछे कुत्ता। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको, बकरी के पीछे कुत्ता। बकरी को इस तरह से दौड़ाता है ना, देखते ना, उसको चेज कर रहा है कैसे वो। और इसी तरह से बच्चों, बड़ा पक्षी जैसे ईगल होता है, चील होता है, वो छोटे पक्षियों को दौड़ाता है और उसको पकड़ लेता है।
इसी तरह से बच्चियों, बच्चों, मुर्गे मुर्गियों को कुत्ते भी दौड़ाते हैं, बिल्लियाँ भी दौड़ाती हैं, है ना? बिलार जो बड़ा वाला होता है, देखे होंगे बच्चों आप लोग, वो दौड़ाता है और उसी तरह से सियार भी दौड़ाता है है ना? तो इस तरह से बहुत सारे जानवर एक दूसरों को, एक दूसरे को क्या करते हैं? दौड़ाते हैं। अक्सर छोटे जानवरों को बड़े जानवर दौड़ाते हैं। तो देखें ना बच्चों, और इसके अलावा एक और होता है पक्षी, उसका नाम है क्या बच्चों? देख लीजिए स्क्रीन पे, वो है कौवा। ये कौवा सभी पक्षियों को दौड़ाता है, ये किसी को नहीं छोड़ता है, है ना? अक्सर आपने देखा होगा कौवे को। अब बच्चों आगे है बातचीत कीजिए। चलिए बातचीत तो हम लोग कर ही रहे हैं बच्चों। बोतल के अंदर कौन कौन सी वस्तुएँ आ सकती है और कौन कौन सी नहीं? बच्चों पानी के समान जो कुछ भी होगा, जो तरल होगा, अंग्रेजी में उसको बच्चों लिक्विड बोलते हैं, तो जो भी लिक्विड चीज़ होगा वो बोतल में तो आएगा। देखिए बच्चों यहाँ पे बोतल के अंदर दूध है, बोतल के अंदर तेल है और बोतल के अंदर क्या है? पानी है। और क्या क्या नहीं आएगा? नहीं में कोई ठोस चीज़ नहीं आएगा, जो बोतल के मुंह के अंदर नहीं घुस सके वो नहीं आएगा। जो ठोस सी चीज़ में भी जो महीन चीज़ होगा ना बच्चों, वो आ जाएगा। जैसे कि बालू है, बालू रेत जिसको बोलते हैं, मिट्टी है, है ना? यदि वो बारीक मिट्टी है तो वो चली जाएगी, मिट्टी का ढेला नहीं जाएगा, है ना? तो बच्चों यहाँ तक तो आप लोग समझ गए होंगे, मज़ा आ रहा होगा आप लोगों को। अब चलिए बच्चों हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, मिलान। तो पहले आप लोग जो है यहाँ जो चित्र है ना बच्चों, उसको थोड़ा देखिए। यहाँ जो चित्र बना हुआ है उसको आप लोग को क्या करना है, देखना है, है ना? तो चलिए चित्र को देखिए। चित्र में क्या क्या है भाई? चित्र में एक बिल्ली है, चित्र में एक चूहा है और चित्र में एक बोतल है। और हमें करना है इसको मिलान। तो चलिए हम करते हैं मिलान। चलिए बच्चों थोड़ा पहचानने की कोशिश कीजिए। यदि शब्दों को आप पढ़ लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं पढ़ना सीखे बच्चों तो थोड़ा सा अनुमान लगाइए। देखिए पहला वाला जो शब्द लिखा ब, ब, बोतल, बोतल, क्या लिखा हुआ है? बोतल। तो इसको आप मिला दीजिए बोतल इस तरह से, है ना? या फिर इधर से इसको मिलाइए, दोनों एक ही बात है, जिसको भी जिससे मिला दीजिए। सबसे ऊपर में है बच्चों बिल्ली, ब से बिल्ली होता है ना? तो ये हो गया बिल्ली, इस तरह से मिला दिए। देखें कैसे मिला है। आप लोग बच्चों पेंसिल से मिलाइएगा और अपनी किताब में ही मिलाइएगा, ठीक है? और अब च से चूहा होता है ना, ये च से चूहा आया ना मजा बच्चों। तो इसी तरह से आप लोग मिलाइएगा, है ना? आप लोग देख लिए बच्चों कैसे मिलाना है। तो ठीक है, इस कहानी को मैंने आप लोगों को सुनाया। अब इस कहानी को आप लोग अपने से बच्चों आपस में बात कीजिएगा आप लोग, और देखिएगा, और पढ़ने का भी अभ्यास कीजिए थोड़ा थोड़ा, है ना? पढ़ने का अभ्यास करिए और उसमें जो जो बातें लिखी हुई है उसको ध्यान से देखिए। और बच्चों, ये कहानी कैसी लगी, है ना? आपस में आप जो जितने मित्र हैं, आप लोग इस कहानी के बारे में आपस में एक दूसरे से बात जरूर कीजिए। और आप इंतज़ार कीजिए बच्चों, किसी और एक अच्छी कहानी को लेकर मैं आ रहा हूँ। और ठीक है बच्चों, धन्यवाद बच्चों।